हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमित बागुल आप सबका आपके चहीते सेक्स एक सुखी जीवन का मंत्र डॉक्टर विजय दहीफले के साथ इस खास कार्यक्रम में तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमें जब भी कोई मेडिकल इमरजेंसी आती है या फिर स्वास्थ्य से जुड़ी कोई भी परेशानी सताती है, तब हम क्या करते हैं? सबसे पहले हम वो सारी चीज़ें हमारे फ्रेंड्स या फैमिली के साथ शेयर करते हैं। पर दोस्तों, जब भी हमें कोई सेक्स से जुड़ी परेशानी सताती है तब हम ऐसा नहीं कर पाते, क्योंकि इस बारे में बात करने में हमें शर्म आती है, हम झिझकते हैं। पर अब शर्माने की, झिझकने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, क्योंकि डॉक्टर विजय दहीफले आपके सारे सेक्स रिलेटेड सवालों के बहुत ही पॉजिटिव तरीके से जवाब देंगे। शो को शुरुआत करते हैं, पर शो को शुरुआत करने से पहले जानते हैं डॉक्टर विजय दहीफले इनके बारे में। डॉक्टर विजय दहीफले ये सेक्सोलॉजिस्ट, यूरोलॉजिस्ट और एंड्रोलॉजिस्ट है। डॉक्टर के क्लिनिक औरंगाबाद, हैदराबाद, दिल्ली में द्वारका, pune, नवी mumbai में नेरुल, दादर, अंधेरी, कल्याण, नासिक, अहमदाबाद और दुबई में है। डॉक्टर विजय दहीफले का भारत एवं अन्य देशों में कॉन्फ्रेंसेस और सेमिनार के लिए आना जाना रहता है, जिसमें डॉक्टर सेक्स रिलेटेड सलाह मशवरा करते रहते हैं। चलिए दोस्तों, आपको डॉक्टर साहब के क्लिनिक्स के बारे में पता चल गया है, पर शो को शुरुआत करने से पहले ही आपको एक खुशखबरी देना चाहता हूं। डॉक्टर साहब का रिसेंटली साउथ mumbai में कुलाबा में नया सेंटर शुरू है, तो डेफिनेटली आप सर का कंसल्टेशन कुलाबा सेंटर में भी पा सकते हो। शो को शुरुआत करते हैं, सर हमारे साथ है। Sir, welcome to the show.
नमस्ते।
सर, हम बात कर रहे हैं सेक्सुअल डिसफंक्शन की, और आपको व्हाट्सएप के जरिए बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं, इवन आपके ईमेल पर भी बहुत सारे सवाल आते हैं, आपके हॉस्पिटल एड्रेस पे भी बहुत सारे मेल्स आते हैं।
Sure, yes, yes, correct, या
सर, लोगों को सेक्सुअल डिसफंक्शन से रिलेटेड साइंटिफिक इंफॉर्मेशन चाहिए जो अभी कहीं पे भी अवेलेबल नहीं है।
यस,
तो सर, इसीलिए आपने एक टॉपिक सिलेक्ट किया है जिसमें हम जान रहे हैं सेक्स के अलग-अलग पोजीशंस, जिससे कमजोरी, शीघ्र पतन कैसे कंट्रोल में आ सकता है और प्लस तृप्ति या फिर ऑर्गेज्म बढ़ाने में इसकी कैसे मदद हो सकती है।
डेफिनेटली, करेक्ट, या ऑर्गेज्म, या श्योर,
तो सर, मैं सबसे पहले आपसे पूछना चाहूँगा, सेक्स की वेलिडिक्टोरीयन सेक्स पोजीशन ये क्या होती है सर?
एक्सेलेंट। सुमित जी, ये जो हमारी सीरीज चल रही है सेक्स एजुकेशन, सेक्सुअल अवेयरनेस और सेक्सुअल सेफ्टी, इसके अंतर्गत हम पूरी साइंटिफिक इंफॉर्मेशन ले रहे हैं। सेक्स की कितने पोजीशन से आपको रिवाइज करके बोलता हूँ, 476, 476 पोजीशन है। हमें साइंटिफिकली उसे कैसे करना है, एक डिस्क्लेमर देता हूँ। Time, place, person, culture, condition, safety and consenting, अपना ओन और नॉन पार्टनर, अपने पार्टनर की इच्छा, उसकी विल और उनकी कंसेंट, ये सब दायरे में रहते हुए ये पोजीशन हमें आजमाना है। और ये क्यों देखना है अलग-अलग पोजीशंस? भाई हमारी सेम सेम प्रोसीजर करने से पार्टनर बोर हो जाता है, उसे लॉस ऑफ इंटरेस्ट हो जाता है, उसे ऑर्गेज्म मिलने में प्रॉब्लम आता है। वेलिडेक्टोरियन क्या पोजीशन है देख सकते हो फिगर्स में आप। यहाँ पे अपना फीमेल पार्टनर जो है नीचे लाइंग डाउन पोजीशन में है, लाइंग डाउन पोजीशन में स्पेशली जब उनका दूसरा पार्टनर जो है आता है उनके पास, तो वहाँ पे मिशनरी पोजीशन में उन्हें एंट्री करना है, यानी ऊपर से वो आते हैं। ऐसे पोजीशन में यहाँ पे स्पेशली जो लेग है दोनों फीमेल पार्टनर के लेग्स, वही पोजीशन जो मिशनरी है उससे ऊपर उठाना है, नियर अबाउट काफ़ी ऊपर उठा के उसे वी शेप में एक दूसरे दूर करना है। इससे होता क्या है, देखेंगे वन बाय वन और पूछ सकते हो आप।
सर डेफिनेटली, तो इस पोजीशन से शीघ्र पतन, इरेक्टाइल डिसफंक्शन कैसे कंट्रोल में आता है और प्लस ऑर्गेज्म या तृप्ति पाने में इसकी कैसे मदद होती है सर?
या ऑर्गेज्म, यस करेक्ट। आपको पता है जब तक जी पॉइंट वहाँ पे स्टिमुलेट नहीं होता तब तक आपको ऑर्गेज्म नहीं होगा। स्पेशली देखिए पोजीशन में वी शेप में पाँव ऊपर जाने की वजह से वल्वा, लिबिया मेजोरा माइनोरा ऊपर आ जाता है, क्लाइटोरिस भी ऊपर आ जाता है। जब पार्टनर उनके ऊपर लाए हो रहा है वो पोजीशन में वहाँ पे मैक्सिमम प्रोमिनेंट पार्ट इनका जो स्पेशली प्यूबिक पार्ट है, यानी उनका सेक्सुअल में जब एंट्री करते हैं तब पेनिस के साथ साथ उनका जो क्लाइटोरल पार्ट है उसके ऊपर डायरेक्ट हिटिंग होने की वजह से, रबिंग होने से उसका मास्टरबेशन जैसा फीलिंग आके उन्हें ऑर्गेज्म अच्छा होता है, एंजॉयमेंट अच्छा मिलता है और पार्टनर को चेंज भी उसके अंदर काफ़ी अच्छा लगता है।
डेफिनेटली सर, शो में एक अ, पहला कॉल आया वो ले लें?
श्योर, डेफिनेटली, या
यस, हमारे साथ जुड़ गए हैं यश फ्रॉम जोगेश्वरी। यश, आपका सवाल पूछिए। सर शायद से कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है, एक सवाल हम ले लेते हैं।
चलेगा, लेते हैं और question. Sure
सर मैं आपसे पूछना चाहूँगा, हम बात कर रहे हैं वेलिडिक्टोरियन सेक्सुअल पोजीशन के बारे में, तो ये इस मसल, इस पोजीशन से कौन से मसल्स ग्रुप सर स्ट्रांग होते हैं, इनके बारे में बताइए।
sure sure, या करेक्ट। अभी साइंटिफिक दृष्टि से हमें जो देख रहे हैं भाई क्या फ़ायदा क्या है ये पोजीशन का। देखो यहाँ पे फीमेल पार्टनर को पूरे बटक्स ऊपर करके दोनों लेग स्ट्रेच करके इवन उनके शोल्डर तक लेके जाना है और उसे होल्ड करना है 15-20 मिनट के लिए। इमेजिन करो इतना पोजीशन लेने के लिए बहुत स्ट्रांगनेस लगता है।
हम्म
तो कौन से मसल स्ट्रेच हो रहे हैं? ग्लूटियल मसल्स है, पेल्विक फ्लोर मसल्स है, कोर मसल तो आ ही गए, स्पेशली लेग मसल्स, हैमस्ट्रिंग है, लेग मसल्स है, काफ मसल्स है और हाथ से होल्ड करने की वजह से बाइसेप्स और ट्राइसेप्स है। मेल में स्पेशली मेल को होल्ड करना है अपने दोनों हाथों के ऊपर, बाइसेप ट्राइसेप्स आ गए और उसे अपने पाँव के ऊपर भी बॉडी का पोजीशन होल्ड करना है और अप एंड डाउन मूवमेंट कम से कम 10 या 15 मिनट करना है। तो कोर मसल्स आ गए, बैक मसल्स आ गए, थाई मसल्स आ गए, लेग मसल्स आ गए। तो इस तरह बॉडी का फिटनेस हो गया, एक्सरसाइज हो गई, कैलोरीज बर्न हो गए और आपका फैट भी बर्न हो गया। ये सबसे बड़ा एडवांटेज है इस एक्सपोजिशन बदलने से।
डेफिनेटली सर, फोन कनेक्ट हो गया है, यश जी हमारे साथ है जोगेश्वरी से।
श्योर लेते या
यश जी आपका सवाल पूछे, आपका फोन कनेक्ट हो गया है वापस।
हेलो।
जी
बोलिए।
सर, जिसकी यूरेथ्रोप्लास्टी सर्जरी हुई हो उन्हें सेक्स पोजीशन बदलते वक्त क्या क्या
हम्म
Excellent, well read peoples.
Okay, Yes जी,
Urethroplasty शायद यानी नया वर्ड लगता होगा आप लोगों को, इन शॉर्ट बोलूँगा।
यस बिल्कुल।
क्या होता है, रिपीटेड यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया, यूरिन की जगह पे कोई समझो मार लग गया वहाँ पे, या कोई इन्फेक्शन हो गया, तो क्या होता है वहाँ पे स्ट्रक्चर यानी यूरेथ्रा के अंदर जो स्ट्रक्चर होता है, किसी भी तरह से ऐसा स्ट्रक्चर हो गया तो उसके बाजू वाले कार्पोरा के ऊपर इफेक्ट आता है।
हम्म हम्म
जब हम ऑपरेशन करते हैं भाई बकल म्यूकोसा यूरेथ्रोप्लास्टी हो या ओपन करके एंड टू एंड हो, उस वक्त वहाँ पे जब हम ज्वाइंट देते हैं कम से कम तीन या चार हफ्ते उसे हील होने के लिए लगते हैं।
हम्म
तो किसी भी तरह से कम से कम तीन या चार हफ्ते या दो तीन महीने तक किसी भी प्रकार का चेंज ऑफ पोजीशन यानी सिंपल मशीनरी पोजीशन में सेक्स करना चाहिए। वुमन ऑन टॉप पोजीशन कम से कम दो या तीन महीने तक नहीं लाना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे सूचर्स और वहाँ पे जॉइंट रहने की वजह से पूरा हीलिंग होने दे और उसी के बाद ही वो विशेषज्ञ से मिल से सेक्सोलॉजी एंड्रोलॉजी यूरोलॉजी से मिलके या हमारा सुखी जीवन का मंत्र का बुक रेफर करके वो पोजीशन कैसे लेनी है, कौन सी सेफ है, डेफिनेटली देख सकते हैं।
डेफिनेटली सर, एक और सेक्स पोजीशन के बारे में आपसे पूछना चाहूँगा, स्पॉर्क सेक्स पोजीशन, ये क्या होता है सर?
या यस करेक्ट, काफ़ी इंटरेस्टिंग पोजीशन लेके आते हो। Spork, spoon and fork, spoon and fork, वो दोनों को कंबाइन किया तो हो गया स्पार्क।
Okay,
क्या होती है ये पोजीशन? इस पोजीशन में फीमेल पार्टनर लाइन डाउन है। फीमेल पार्टनर लाई डाउन करने के बाद उनका लेग सेपरेशन होने के बाद मेल पार्टनर यहाँ पे फिगर्स में देख सकते हो, राइट लेग लिफ्ट करके 90 डिग्री एंगल में सामने से एक दूसरे को फेस करते हुए वहाँ पे पेनिट्रेशन के लिए रेडी हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म
तो ऐसे केसेस में उसे एक हाथ के ऊपर होल्ड करना है अपने बॉडी को और राइट लेग लिफ्ट करके फीमेल पार्टनर के साथ वहाँ पे एक्शन में आना है।
हम्म
और इस पोजीशन से क्या फ़ायदा होता है देखेंगे और
डेफिनेटली सर, पर उसके पहले क्या एक और फोन ले लेते हैं?
श्योर श्योर डेफिनेटली या
डेफिनेटली हमारे साथ मिताली जी है pune से। मैडम आपका सवाल पूछे, आपका फोन कनेक्ट हुआ है।
Hello sir.
जी।
हाँ बोलिए।
सर, हाइमेनोप्लास्टी सर्जरी करने के बाद सेक्स पोजीशन बदलने में कोई दिक्कत आती है क्या?
हम्म बिल्कुल, यस।
एक्सेलेंट, ब्यूटीफुल, पूरा साइंटिफिक सेशन चल रहा है।
हम्म
इन शॉर्ट बोलूँगा हाइमेनोप्लास्टी क्या होता है।
हम्म
बहुत बार क्या होता है, अभी भी जो लेडीज़ है, गर्ल्स है, कुछ एक्सरसाइज है, योगा है, प्राणायाम है, उसकी वजह से उनके वहाँ की हिमेन यानी वजाइना और उसका जो डिस्टल पार्ट और ओपनिंग, उसका जो जंक्शन रहता है इंटरनल एक्सटर्नल पार्ट, वो वहाँ पे ब्रेक हो जाता है। उसके ब्रेक होने का और भी कुछ कारण है, जब कोई एग्जामिनेशन किया जाता है उस वक्त भी ब्रेक होता है। तो कुछ लोगों को ये ह्यूमन इंटैक्ट चाहिए रहता है, तो वहाँ पे वो सर्जरी करते हैं, उसे स्मॉल बनाने की हाइमेनोप्लास्टी कहते हैं। लेकिन ये सर्जरी डेलिकेट है, जब तक उसका पूरा हीलिंग न हो जाए और हीलिंग होने के बाद जब नेक्स्ट टाइम पार्टनर कॉन्टैक्ट में आ रहा है तो सिंपल प्लेन मशीनरी में ही वो आ सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा चेंज ऑफ पोजीशन करोगे तो इसमें और टीयर होने के चांसेस रह सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो एक ही कहूँगा, विशेषज्ञ से मिलके उसकी डिटेल जान के उसके बाद ही उन्होंने ये एक्टिविटी करना है। जब जख्म हील हो जाएगा, कम से कम तीन या चार हफ्ते तक वो पोजीशन ज़्यादा नहीं बदल सकते।
डेफिनेटली सर, हम बात कर रहे हैं सेक्स की स्पॉर्क पोजीशन के बारे में, तो सर इस पोजीशन से कौन से मसल्स ग्रुप स्ट्रांग होते हैं उनके बारे में बताइए।
श्योर, क्या करेक्ट। यहाँ पे देखो, मेल एक्टिव है, मेल एक्शन में है, उसके कैलोरी डेढ़ सौ से भी ज़्यादा बर्न होते हैं। उसे होल्ड करना है अपने हाथ के ऊपर और अपना एक लेग लिफ्ट करके 90 डिग्री में पार्टनर साथ आके, यहाँ पार्टनर लेंग डाउन है, उसे लिफ्ट हो रहे thigh muscles, pelvic muscles, core muscles. Specially male में हैंड सपोर्ट की वजह से बाइसेप्स ट्राइसेप्स है और स्पेशली लेग होल्ड करने की वजह से लेग मसल भी स्ट्रांग हो रहे, तो ओवरऑल फैट बर्न हो रहा है, कैलोरीज बर्न हो रही है और बॉडी का फिटनेस भी बढ़ रहा है और पार्टनर को एंजॉयमेंट भी मिल रहा है और ऑर्गेजम भी हो रहा है। यही इसके बेनिफिट।
तो सर, सर इस पोजीशन का और फिटनेस का क्या संबंध है उसके बारे में बताइए।
करेक्ट। जो योगा करेगा, जो प्राणायाम करेगा, जो एटलीस्ट वॉकिंग करेगा, वही स्ट्रांग होगा, उसके लेग स्ट्रांग होंगे, उसकी बॉडी फिट होगी।
हम्म।
क्योंकि ये पोजीशन में बॉडी का होल्डिंग, कंसंट्रेशन ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। जो specially lower leg activities, running है, वॉकिंग है, ब्रिस्क वॉक है, वृक्षासन है, जिसमें एक लेग के ऊपर हमें स्टैंड होना पड़ता है, ताड़ासन है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे केसेस में वही व्यक्ति को जब ये पोजीशन ले रहे हैं तो लेग होल्ड करने के लिए, बॉडी सपोर्ट लेने के लिए और फीमेल पार्टनर को भी बहुत बार कुछ पोजीशन समझो चेंज करना है। ये केस में स्पेशली बहुत बार जो लेग रहता है वो लेग को उन्हें शोल्डर के ऊपर भी लेके जाना रहता है, जिसमें कि उनका एक्सपोजर अच्छा हो जाए। तो एक ही कहूँगा, ये सेक्स बदलने से, ये पोजीशन बदलने से क्या होता है, उनका ऑर्गेजम बढ़ता है, मसल स्ट्रांग होते हैं, फिटनेस होता है और एक दूसरे में रुचि आने में मदद होती है।
Definitely sir, thank you so much sir, आपने ये सारी चीज़ें हमारे साथ शेयर की।
या
आ, पर सर समय की थोड़ी सी पाबंदी है, इसलिए आज के एपिसोड में हमें यहीं पे रुकना पड़ रहा है।
श्योर, डेफिनेटली, या।
पर दर्शकों, आप भी डॉक्टर साहब की सलाह ले सकते हो। आपके स्क्रीन पे जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स आप देख रहे हैं उसके जरिए आप सर की अपॉइंटमेंट ले सकते हो। और आपके लिए खुशखबरी ऐसी है कि डॉक्टर साहब का रिसेंटली साउथ mumbai में कुलाबा में नया सेंटर शुरू है, तो डेफिनेटली आप कुलाबा सेंटर में भी सर के अपॉइंटमेंट लेके सर का कंसल्टेशन ज़रूर पा सकते हो। चलिए दोस्तों, आज के शो में समय हो चला है यहीं पर रुकने का। शुक्रिया।